हलो नमस्कार मित्रों जय से रिराधे मित्रों आप सबी को फिर से एक नई वीडियो में फूले बाबा की गर्पा से बहुत-बहुत स्वागत हैं तो मित्रो आज की इस वेड़े में बात करेंगे कि मकर रासी की द्यानिक रासी फल के बारे में कि मकर रासी वालिजात को के लिए कैसा रहेगा आज का दिन मकर रासी के स्वास्त में किस परकार रह सकता हैं किस परकार आपके कार्य चेत्र में रह सकते हैं किस परकार परिवत्तन के योग बनेंगे और आपके बैपार बिबसाई एरियल लव लाई एवं स्वस्त में किस परकार रहने वाले हैं और आपके द्यानिक दिंचरिया में किस परकार से परिवत्तन के योग बनेंगे और किस परकार से आपके जीवन में किस परकार खुशियों के रंग भरने वाले हैं सीवजी को परसन्य करने के लिए Casey कोन से हो मंत्रों को उच्चारन करने से आपके लिए सिउप और बैतर हो सकते हैं किस परकार आपके जीवन में तमाम दुखतक अकलिपें सभी समस्याओं से चुटकर आपा सकते हैं और आर्थिकी स्थिति को मजबूत बना सकते हैं आज आपको बताएंगे कौन से महत्पुन साउधानी प्रत्य के जोड़ते हो सकते हैं जो कि काफे महत्पुन होंगे काफे रोचक होंगे काफे महिक जीन होंगे आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी बताएंगे तो वीडियो को जो हैं पूरा देखेगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अब इससे कीजिएगा ताकि आपको इसी परकार से रोजा नारा सिपल आपको समय से मिल सके और अपने आने वाले दैनिक दिन्चरिया में कुछ ऐसा परिवर्तन कर सके तो आपके गाउ समाज में अले एक पहत्चान बने मान सम्मान इसकृति में बिर्दियो आपको यही तमन्ना रहती हैं तो आज पूरा होगा आईए जानते हैं आपके ग्रों के प्रभाव किस्सर्श परकार से पढ़ेंगे जो आपके जीमन में खुछियां भद देगी तता सारे आपकी दुख तक्रिपें खत्म करने वाली हैं आज यह कहती हैं बड़ा ही धन लाब होगा तता सारे मनो कामना आपके पुर्ण होगे जो काम पिछले कुछ समय से आपका रुका हुआ था अटका हुआ था उसे पूरा करने का आज पूचित समय हैं इस समय कोई नई उपलब्दी आपका इंतिजार कर रही हैं और आप सकते हैं अपने क्रोध तथा आभेग पर काबू रखें विध्यार्दियों को इस समय अपने लक्च पर पाइने रजा रखने के अवसकताएं होंगी बेकार की गतिविदियों में अपना समय जो हैं नश्ट ना करके अपने अध्यान पर दियान दें जो कि केवाल आप में बहुत ही अच्छा रचनामक तो होंगे बैपार में विस्तार की योजनाओं को मंत्र रूप देने का उचित समय हैं फिजुल खर्ची पर जरूर से जरूर नियंदन जकें किसी अप्रचित इंसान की बातों में आने से आपके प्रिसानी बढ़ सकते हैं नोकरी में पंदोत सेहत के रहेंगे प्रंतु घर के किसी सदसे के सेहत को लेकर जो हैं चिंताइब बने रहेंगे इस समय प्ला परवाही बरतना बिल्कुल भी उचित नहीं होगा जिन लोगों ने कटिन परस्तित्या में आपका साथ दिया था उन लोगे के बारे में ज्यान दकना भी आपका करते हुब बनता हैं दूसरों को भला ही आतिक साहता आप ना कर पाएं फिर भी आपने सयोग दुआरा उनका दूख दूर करना है आपके लिए अज संभव हो सकते हैं योकि बेहाद है आपको रोचक इमांदारी बला दिन को याद दिलवाएगा विद्यारतों को केरियर के अवसकताएं होंगे जो काफी मैत पुन होंगे आपको कोशकेरने के लिए अपने पार्टनर दुआरा प्रियतन किया जा सकते हैं तो कि काफी बैतर होगी सुगर संकते तकलीप भी नियंतरन में रहेंगे तो काफी उरजावान आपको रखेंगे ओपिस में साहकरीयों का व सफलता बाली दिन होच को रह सकता हैं आपके जीवन में पिसे सफलता पुन आज मिलने वाली हैं मकर रासी के जातक व्यहाद इख उसी नजर आएंगे आपने जो काम किये थे उसका अनुरूप आज आपको भल मिलने वाले हैं तो ता आपके सारे दुख तकलीपें कत्म हों आपको सुब परिनाम आपको प्राप्ति होंगे विद्याती वर्ग अपना होमवर्ग समय पर पूरा कर लेंगे घर की मरम्म या कोई नया घर खरिदने संबनित भी जोजनाएं बनेंगे जो कि फली पूती अच्छी से होंगे लावकारी होंगे सुब होंगे दो पहर बार परिस्तिया कुछ जो है परतिकूल हो रही है अचानक है कोई चिंताम के स्तित्य बनेंगे चलते कारियों